दोस्तों, आपने यह कहावत जरूर सुनी होगी कि कर्मों का फल और भाग्य का लिखा कभी नहीं मिटता। हम चाहे अच्छे कर्म करें या बुरे, हर कर्म का फल हमें मिलता है। भले ही हमें लगे कि कोई हमें नहीं देख रहा, लेकिन एक अदृश्य शक्ति हमेशा हमारी निगरानी करती है। जैसा हम बीज बोते हैं वैसी ही फसल उगती है। सवाल यह है, क्या आप इस बात पर यकीन करते हैं कि जैसा कर्म आप करते हैं वैसा ही आपको फल मिलता है? आइए इसे एक कहानी के माध्यम से समझते हैं। आज की कहानी बेहद शिक्षाप्रद, महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक है। मैं आपसे निवेदन करता हूं कि इसे अंत तक जरूर सुनें। कहानी एक किसान रघु की है, जो अपनी पत्नी के साथ गांव में रहता था। एक दिन अनाज बेचने के लिए वह दूसरे नगर गया, लेकिन लौटते समय कुछ डाकुओं ने उन्हें लूट लिया। सब कुछ खोकर वह हताश हो गया। तभी उसे एक महात्मा की कुटिया दिखी, जहां उसने अपनी समस्या बताई। महात्मा ने उसे एक सेठ के पास भेजा, जिसने उसकी पत्नी को गिरवी रखकर उसे पैसे दे दिए। रघु ने व्यापार शुरू किया और बहुत पैसा कमाया। 8 महीने बाद वह अपनी पत्नी को छुड़ाने सेठ के पास पहुंचा, लेकिन सेठ ने कहा कि उसकी पत्नी की मृत्यु हो चुकी है। रघु बहुत दुखी हुआ, लेकिन फिर भी कर्ज चुकाने की पेशकश की। सेठ ने पैसे लेने से मना कर दिया। रघु महात्मा के पास वापस गया, जिन्होंने उसे राजा के दरबार में जाने की सलाह दी। राजा ने भी पहले सेठ की बात मानी, लेकिन महात्मा ने रघु को न्याय दिलाने के लिए राजा की गद्दी पर बैठने की इजाजत मांगी। महात्मा ने सबूत मांगते हुए गवाहों से सवाल किए, जिनसे सच सामने आ गया कि सेठ ने रघु की पत्नी को छुपा रखा था। आखिरकार सेठ को सजा दी गई और रघु को उसकी पत्नी वापस मिल गई। इस कहानी से हमें सीखने को मिलता है कि न्याय हमेशा होता है, चाहे उसे पाने में कितना भी समय क्यों न लगे।